अब इसके अंदर हम देखेंगे कि Multivariate Data क्या होता है, कौन सी ऐसी डेटा टाइप है जिसे हम Multivariate Data कह सकते हैं। मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूं और यहाँ पे देखते हैं कि Multivariate Data जो है वो हमारे पास किस तरीके से चलता है। Let me सी, यहाँ पे हम लिखते हैं Multivariate Data। आपको पता है कि पिछले दिनों से हम सीखते आए हैं कुछ चीज़ें जिसमें हमारे पास कॉलम्स जो होते हैं वो एक डेटा के अंदर, एक स्ट्रक्चर डेटा के अंदर होते हैं और फिर रोज़ होती हैं, ठीक है। हर कॉलम को हम एक वेरिएबल बोलते हैं, यानी कि जो वेरिएबल होता है वो हर एक कॉलम को हम वेरिएबल बोलते हैं। मैथ के अंदर हमने यही वेरिएबल को एक्स, वाई और ज़ी बोला था, आपको याद होगा। यहाँ पे हम हर कॉलम को वेरिएबल बोलते हैं। अगर आपके पास डेटा ऐसा है जिसके अंदर मल्टीपल कॉलम्स हैं, मल्टीपल कॉलम्स, इन कॉलम्स को हम वेरिएबल्स भी बोलते हैं और इन्हीं को हम एक और नाम भी देते हैं जिसको हम बोलते हैं एट्रीब्यूट्स। तो ये अगर हमारे पास तीन चीज़ें कॉलम्स, वेरिएबल्स एंड एट्रीब्यूट्स, ये मल्टीपल हों तो इस डेटा को हम बोलते हैं Multivariate Data, यानी कि ऐसा डेटा जिसके अंदर मल्टीपल कॉलम्स हों। अब आप कहेंगे ज़्यादातर मल्टीपल कॉलम्स ही होते हैं, नहीं होते। मैं पूरी क्लास में अगर सिर्फ हाइट लेता हूं तो ये मेरे पास यूनिवेरिएट डेटा है, यानी कि एक ही वेरिएबल है मेरे पास जो हाइट का है, जो चेंज हो रही है पूरी क्लास की। अगर मैं साथ में दो चीज़ें यानी कि हाइट एंड वेट ले लेता हूँ, हाइट एंड वेट, तो ये मेरे पास हो जाएगा बाईवेरिएट। सो सिंगल वाला होता है यूनिवेरिएट, डबल होता है हमारे पास बाईवेरिएट, और हमारे पास जब डबल को हम स्टडी कर रहे होते हैं उसी वक्त हम मल्टीवेरिएट को भी देख सकते हैं, which shows us multiple variables. और जब आपके पास कोई बड़ा डेटा हो वो मल्टीपल वेरिएबल्स पे ही मिलके बनता है, ठीक है। मल्टीपल वेरिएबल्स कौन से होते हैं? जहाँ पे डेटा आपके पास मल्टीपल वेरिएबल्स में हो। इसकी एक एग्जांपल मैं आपको दे देता हूँ। इकोनॉमिक्स इंडिकेटर जो होते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप पाकिस्तान की इकोनॉमी के इकोनॉमिक्स इंडिकेटर्स देखेंगे तो आपको बेतहाशा इंडिकेटर्स जो हैं वो मिल जाएंगे, ठीक है। मतलब there are many indicators. For example आपका पहला इंडिकेटर ये है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, ये ऐसे मल्टीपल इंडिकेटर्स होते हैं जिनको मिला के आपका एक डेटा सेट बनता है, ठीक है। इसी तरह आपने देखा था कि टाइटैनिक का जो डेटा है, जो मशहूर ज़माना डेटा साइंटिस्ट जो हैं उसको यूज़ करते हैं, तो उसके अंदर आपके पास मल्टीपल वेरिएबल्स हैं, सिंगल वेरिएबल नहीं है। So this kind of data is called multivariate data, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं।